आप देख रहे हैं ब्रज भूमी नियूज ब्रज की सांस्कृतिक विरासत के दर्शन का मध्यम ब्रज भूमी नियूज आधानी अमित्रो जैसा के आप सभी जानते हैं गूपाश्टमी का पर्व क्यों मनाया जाता है आज के दिन जब बलदाओ बड़े भाई कृष्ण के गाये चराने जाते थे तब भगवान कृष्ण ने भी ये कहा माता पिता से के गाये चराने मैं भी जाऊंगा उनकी जिद के आगे फिर एक मुहुर्ट निकाला गया अश्टमी का दिन था और सबसे पहले स्वतंत रूप से भगवान कृष्ण गाये चराने गए थे आजी के दिन इसलिए इसका नाम गूपाश्टमी पर्व रखा गया आज हमारे आंगन में एक ऐसा ही गूपाल है हमारे आपके सब के बीच का शायद समझ लीजे के पहली बार वो गाये चराने आएगा सूरे कांथ चतुरवेदी को मैं आम अंत्रित कर रहा हूँ आप सबके आशीरवाद का आपके आशीश का आकांगशी है सूरे कांथ चतुरवेदी अगर मेरी आवाज सुन रहा है खौसला अफजाई करें जितनी बेटी के लिए तालिया बजाएं उस्से कम बेटे के लिए नहीं होनी चाहिए साधर मंच की प्रस्तुदी को प्रणाम करता हूं मायमना को प्रणाम करता हूं सामने बेठे सभी शोताओं को अब लोग और यह कोई बड़ी बात नहीं है क्योंकि वो मनवीर भाई एक भारती ये पत्नी और पती का जगड़ा हो गया पत्नी गुस्से में भार चला गया शाम को फोन लगाया बोले घर में क्या बनाया पत्नी गुस्से में बोली और मतुरा की थी और पती भी मतुरा का था गुस्से में बोला पत्नी ने बोला गुस्से में बोले जहर बनाया आजा पती बोला मैं लेट आऊँगा ओफिस से खाके सोजाना यह साब मतुरा है और मैं बहुती सीधा साधा बच्चा हूँ मंच पर आप लोगों के बीश खड़ा हूँ आप सभी का आशिरवात करता हूँ देखिए मैं बहुत सीधा साथा बच्चा हूँ फिर बता रहा हूँ आज कल के बच्चे बहुत टेक निकलें पिता जी से आके बोला एक बच्चा बोले पापा इसकूल में बहुत टॉप क्लास टीचर आईये एकदम पिता जी ने चिलाया बोले चौप बोले टीचर मा के समान होती है उसके लिए ऐसे शब्द इस्तमाल नहीं किये जाते हैं बच्चा बोला बोले पापा बहुत समझदार हो हर वक्त अपनी जोगा ने लगे रहते हो इस बच्चे हैं बसा खेर में ज्यादा ट गांधी जी से देश के प्रती हम हालात कहना चाहेंगे तो क्या कहेंगे हम उनसे कि बाप हो जमाने की बयान करो दासतान बुल गयो जीवन है आसोने की धार में बुढ गयो जीवन है आसुने की धार में आदमी ने आदमी को चेहरा उतार फेको आन लगी स्वारत की गंध व्यवहार में आपा धापी में हैं सब को उकाऊ की न सुन प्यार की तलाश हो रही है व्यविचार में अगली पंक्ती में पुरा सदन तालियों से जुमटे कि बाप हो जमाने की बयाने का रोदास तान भूढ गयो जीवन है आसुने की धार में आदमी ने आदमी को चेहरा उतार फेको आन लगी स्वारत की गंध व्यवहार में आप अधापी में सब को उकाऊ की न सुन प्यार की तलाश हो रही है व्यविचार में हत्या और बलात कार हो गई है आम बात सोए गई आज तो मनुश्यता बजार में अगला बंद है कि सपने तुम्हारे बाप हो गए मलीन दीन भावरेक तैद हीन सोललाट है गयो महगाई ने हैं रोज बरस के बजारन में उन्नती के देह के कोई कपाट दे गयो प्राण के दिया में फूक मारन लगी है भूक सोने की चिरया को निरा लोठाट है गयो स्वर्गते ही आँख खोल देख लेर नएक देर स्वर्गते ही आँख खोल देख लेर नएक देर बापुते रोदेश आज बारवाट है गयो मैं देखिए शुरू से मनवीर भाई को बहुत पसंद करता हूँ क्यों? क्योंकि मैं भी वीरस पर लिखता हूँ और मैं इतना बड़ा कभी नहीं हुआ हूँ अभी मैं शुरू से मनवीर भाई को सुनते हुए आया हूँ मैं मनवीर भाई के लिए चार लाइने कहना चाहता हूँ यदि आपके बच्चे को आप तालियों से आशिरवाद देना चाहें तो वो आपके लिए होगा कि नजर नजर में उतरना कमाल होता है नजर में उतरना कमाल होता है नफस नफस में बिखरना कमाल होता है और बुलंदियों पर पहुचना कमाल नहीं बुलंदियों पर ठेहरना कमाल होता है मैं चंद कहना चाहूँगा कुछ मनवीर भाई की ही भाशा में इस देश में आज तक जनता ने जो चाहा शहीदों ने जो चाहा कभी नहीं हुआ आप सब भली भाती परचेत हैं मैं कहना चाहता हूँ कि चाहते हैं गरीबी भ्रष्टा चार मिट जाए पर देश में कभी भी ऐसा द्रश नहीं मिलता भूक भ्रष्टा चार से तलपती है जनता पर उसको कभी भी इन साप नहीं मिलता सियाचीन में हमारे जवान खड़े रहते हैं हमारी एक सरजिकल के स्टैट के बाद तिल-तिल कर हमारे देश के जवानों को रोज शहीद किया जा रहा है मैं कहना चाता हूँ इसमें हम सेनिकों को कोज देते हैं हम शोलित के घूट पिये बैठे हैं इन अंगारों पे क्या गलती है शेरों की गीदड़ बैठे दरवारों में तप छन केता हूँ कि चाहते हैं गरीबी ब्रश्टा चार मिट जाए पर देश में कभी ऐसा द्रश नहीं मिलता भूक ब्रश्टा चार से तलपती है जनता पर उसको कभी बीन साप नहीं मिलता नत्यू के कगार पे खड़े हुए हैं लोग जहां उनका जो छूटा परिवार नहीं मिलता इतिहास दोहरादे देश में जो वापस से संसद को भगत जैसा बाप नहीं मिलता इतिहास दोहरादे देश में जो वापस से संसद को भगत जैसा बाप नहीं मिलता और ये चीज मैंने केवर हिंदुस्तान में देखी है कि यदि कोई वीर है तो उसको अपनी वीरता का प्रमान देना पड़ता है क्यों, क्योंकि यदि वो अपनी वीरता नहीं दिखाये, तो उसको दुर्वल समझा जाता है मैं चंद कहना चाहता हूं, कि वीर हो तो वीर का प्रमाऴीरता से देना वीरता में शत्रु का वताव जाग जाएगा कोई यदि देश को भ्रमित करने में लगा उसका विवश्टा में शीश जुक जाएगा होगा यदि योदा कोई होगा यदि योदा कोई शांत प्रिय हो कर भी हिंसा का पुजारी होना चाहेगा एक बार सेना को आदेश दीजिए हुजूर लाहर करांची में तिरंगा फहराएगा बहुत बहुत धन्यवाद आपका जोरदार तालियों से शुब काम नाय दें आशीरवाद दें निश्चत रूप से एक दिन मंच पर ये मत्रा का नाम रोशन करेगा ऐसा मैं आशीरवाद देता हूँ शुब काम नाय देता हूँ नित्य ठाकुर दर्शन, संत महंतों के आशीश वचन, भावपूर्ण भजन, ठाकुर रासलीला के नित्य दर्शन, आध्यात्म पर चर्चा और आपकी जिग्यासा के उत्तर, साथ ही मुख्य मुख्य आयोजनों का सीधा प्रसारण यूटूब चैनल के माध्यम से, आप ज ज्यादा से ज्यादा इस चैनल को सब्सक्राइब करें, आनंद लें ब्रेजभूमी नीउस का